हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं आलू का इतना टेस्टी नाश्ता जो बहुत पसंद आएगा इस तरह से और बहुत कम सामानों से हमारे बनके ये तैयार हो जाता है और बहुत ही क्रिस्पी होता है। इवनिंग टाइम पे हम ये इसे खा सकते हैं। देखिए इसे क्या करते हैं बनाना। सबसे पहले तो हमने क्या किया है, डेढ़ कटोरी हमने लिया है मैदा। इसे हम मैदे से बनाएँगे और हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे हम और इसमें डाल देते हैं घी। हम एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। आप चाहे रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकती हो। अब इसे हम क्या करते हैं, इसमें हम अच्छे से डो तैयार कर लेंगे। हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसे डो तैयार कर लेंगे इस तरीके से। देखिए अब हम क्या करते हैं, इसे 10-15 मिनट के लिए हम इसे रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तब तक हम क्या करते हैं, जब हमने बॉयल आलू ले लिए हैं और इसे बॉयल आलू को हम क्या करते हैं, नमक डाल देते हैं इसमें, क्योंकि नमक हमने आटे में भी डाल दिया तो थोड़ा कमी करके डालेंगे। चाट मसाला डाल देते हैं, पिसी हुई मिर्च डाल देते हैं, गरम मसाला डाल देते हैं, चिली फ्लेक्स डाल देते हैं और देखिए सब ओरिगेनो डाल देते हैं। अब देखिए इसको हम अच्छे से मैश कर लेंगे। बिल्कुल भी इसमें गांठें जो गुठली रह जाती हैं वो हम बिल्कुल नहीं रखेंगे और इसमें अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपको और भी कुछ सामान डालना हो, जो भी पसंद हो आलू की स्टफिंग के, वो आप इसमें डाल सकते हो। इस तरीके से हमने सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब डो भी हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। अच्छे से रेस्ट हमने कर लिया था पाँच मिनट इसका आटे का। तो क्या करते हैं हम इसकी इस तरह से हम पेड़े टाइप के काट लेंगे और इसी को हम इस तरह से बेल लेंगे। पूरा एक रोटी आकार का हम इसे बेल लेंगे। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, बेलने के बाद में हमने थोड़ी शेजवान चटनी इसमें डाल दी है, लगा दी है पूरे में। अगर आपको शेजवान चटनी नहीं लगाना हो तो आलू की स्टफिंग जो दिखाई थी वो आप इसमें ऊपर से इस तरह से लगा सकते हो। तो हम क्या करते हैं, इसमें शेजवान चटनी के बाद में हम इसमें जो आलू की स्टफिंग थी दिखाई थी वो हम इस तरह से पूरे में लगा देंगे। अब हल्के हल्के हाथों से हम इसे रोल बना लेंगे। इसे पहले हमें बहुत आराम से इसे हमें दबा के हमें बनाना है, इसके टाइट करके। अब इस तरीके से हम इसे रोल बना लेंगे। देखिए अब जो साइड में है हल्का सा हम इसे दबा देंगे, हल्का सा इस तरीके से। अब जो साइड का है हम हल्का सा कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम इसे पीस को निकाल देंगे। अब हम इसे कट कर लेंगे छोटे छोटे पीसेस काट के हम। ये क्या है, नाश्ता बहुत अच्छा लगता है। इसे हम जब फ्राई करेंगे तो बहुत ही क्रिस्पी बनता है ये। अब इसके हम ऐसे छोटे छोटे पीसेस काट लेंगे।
देखिए, अब हल्का सा प्रेस करेंगे। अब हम दूसरा इसे दिखाते हैं हमने बिना सहजन चटनी से हम इसे आलू लगाते हैं हम। देखिए, दूसरा भी मैं इस तरीके से आलू लगा के और इस तरह से रोल बना लूँगी। एक पे मैंने सहजन चटनी लगा ली थी और एक में मैं इस तरह से सिंपल में आलू भर के रोल बना लूँगी। देखिए, इस तरीके से ये आराम से रोल हो गया है। अब इसको भी मैं उसी तरीके से हल्के से चिपका दूँगी, हल्का सा चिपका के इस तरह से रोल कर दूँगी। अब साइड का हम हल्का सा निकाल देंगे, जिससे जो डिज़ाइन आता है वो बहुत अच्छा आएगा। तो देखिए, इस तरह से हमने सबको हल्के हल्के से प्रेस कर लेंगे। देखिए, हमारे बन के सब तैयार हो गए हैं। तो अब हम क्या करते हैं, इन्हें मीडियम फ्लेम में ही हम पहले तेल को हल्का सा गर्म कर लेते हैं, उसके हम फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम में ही हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। देखिए, एक एक करके हम इसमें जितना स्पेस हो हम इसमें डाल देंगे। और मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो लाइक कमेंट ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कैसे बने हैं ये। क्योंकि जो आलू था वो काफ़ी वैरायटी के आलू आते हैं, थोड़ा सा गीला भी आलू था ये, गीला गीला पता नहीं कौन सी वैरायटी के आलू आते हैं। कुछ आलू तो सख्त होते हैं तो एकदम ड्राई होते हैं, तो थोड़ा सा ये गीला गीला आलू हो गया था, लेकिन तभी बहुत अच्छा बना हुआ है। देखिए आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे ये बन गए हैं, बहुत ही अच्छी क्रिस्पी बने हुए हैं ये। देखिए इसी तरीके से हमारे बनके बिल्कुल तैयार हो गए हैं आलू के स्नैक्स। और इन्हें बच्चों को भी बहुत पसंद आएँगे, ये अपने इवनिंग टाइम पे खा सकते हैं। और अच्छे लगे हों तो ज़रूर बताना कमेंट करके और लाइक ज़रूर कर देना। Thanks for watching.